सत्तर के दशक की खुबसूरत अदाकाराओं में से एक अदाकारा है जीनतमान जिन्होंने अपने मूवी में बोल्ड सीन के जरिये तो खुबसूर की अबटोरी इसके साथ साथ अपने उस दोर में कई फिल्मों में गैंग्स्टर का भी किरदा निभाया है और खुब नतीजा है कि अपने दोर में राज करने वाली एक्ट्रिस रही हैं जिन्होंने अपनी इनहीं काबिलियत के चलते अपने दोर की सभी एक्ट्रिस को पीछे छोड़ते हुए राज किया था उस दोर में लेकिन दोस्तों आप जीनतमान के बारे में तो सब जानते होंगे पर क तो हमारे साथ वीडियो के अंतक बनी रही है साथ ही अपने जमाने की दिलकश्च अदकारा जीनतमान के लिए आप हमारे इस वीडियो को लाइक करना बिलकुल न भूलें अपने दोर में राज करने वाली अभी नीतरी जीनतमान एक इसलाम धर्म से तालुक रखती हैं और इनके परिवार में इन्हें मिलाकर कुल आठ सदसे हैं जिनमें ये इनके पिता सौतेले पिता और माता के साथ पती और दो बच्चे शामिल है। इनकी माता सिंधा हिंजो ने कुछ सालो बाद हिंजो नाम के एक आदमी से शादी कर ली जिनकी कोई तस्वीर नहीं है और इस तरह से जीनतमान के दो फादर और एक मदर है। आपको बताते हैं इनकी दोनों फादर की पिक इंटरनेट पर उपलब्द नहीं है पर इनकी मदर क कुछ तस्वीर इंटरनेट पर देखने को मिल जाएंगी। ये तो रही इनकी फैमली की बात अब बात करें इनके प्रस्टन लाइफ के बारे में। तो इन्होंने साल 1980 में संजे खान से शादी कर ली थी पर आपसी मत भेद के चलते इन दोनोंने एक साल के अंदर ही एक जिसके बाद जीनतमान ने साल 1980 में मजखार खान से शादी कर ली थी और आज शादी से इने दो बेटों का शिवाद मिला है पर अफसुस शादी के 14 साल बाद मजखार खान इस दुनिया को छोड़ कर चल बसे और तब से जीनतमान सिंगल जिन्दगी जी रही है अब बात कर हैं वही इनके छोटा बेटा अजान खान एक फिल्म डिरेक्टर है चिन्होंने गैंग और दिल जैसे कई फिल्मों को डिरेक्ट किया है आपको बता दे इनके दोनों ही बेटे फिलहाल अपनी प्रस्टन लाइफ में सिंगल है और अपनी करियर पर फोकस कर रही है अब जब जीनत अमान की शादी हो चुकी है तो इनके परिवार में इनकी ससराल वाली फैमली भी शामिल हो चुकी है आपको बता दे इनके साथ ससोर लाइम डाइट से को सो दूर रहते हैं जिसके चलते आप इनकी एक भी तस्वीर इंटरनेट पर नहीं देख पाएंगे तो दोस्तो आपको अभी नेतरी जीनत अमान की रियल लाइफ फैमली के बारे में जानकर दुख हुआ की नहीं आप हमें अपने कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही बॉलिवूट इंडस्ट्री से जोड़ी ऐसी मज़दार खबरों को देखने और जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले